तो दोस्तों बिग बॉस की एक और एक्स्क्लूसिव खबर लेके आपके सामने हाजिर है रजा और वो खबर ये है कि बिग बॉस में कौन-कौन होंगे कल नॉमिनेट और क्या ट्विस्ट हुआ किसने किसका सीन बदला वो भी बताती हूँ अभी तो होता ये है कि कविता जो ह किसको नहीं किया हुगा ये तो कहानी में ट्विस्ट है और उन्होंने वाकई में सीन पलट दिया है तो दोस्तों सीन ऐसे पलटा कविता कोशिक ने कि लगता था बट ओव्यस एजास खान जो डे वन से उनके एनिमी है लेकिन नहीं उन्होंने एजास खान को सेफ कर दिया जी हाँ कविता कौशिक ने एजास खान को सेफ कर दिया और उन्होंने नॉमिनेट किया है अली गोनी को अब अली गोनी भी उस दौड में कुछ पीछे नहीं थे वो भी हाथ दो के उनके पीछे पढ़े थे और रडाई जगरे में अली और जैस्मीन बिल्कुल फुल अन टकर दे रहे थे एजास को जहां एजास अफशांत हो गए थे और वो दोनों आ गए थे मैदान में तो कविता ने टार्गेट किया अली को और अली को कर दिया नॉमिनेट और सेफ कर दिया एजास को वहीं जो छे लोग नॉमिनेट हुएं मैं उनका नाम बताती हूँ आपको थोड़ा शौकिंग जरूर होगा तेकिन इंट्रेस्टिंग भी है तो वो नाम है अभिनव शुकला, फुबीना दिलैक, जैस्मीन भसीन, राहुल वैद्या, अली कोनी और पवित्रपुनिया यह छे लोग हो गए हैं नॉमिनेट, अब इन में से कौन घर से बेगर होगा यह तो हमें अगले हफते ही पता चलेगा और जैसा कि हमने आज देखा हमारे जान कुमार सानू निकल चुके हैं घर से बाहर और अब निकी तमबोली रह गई हैं अकेली और वो रोती हुई जान का बहुत दिल दुखाया और अब मैं बाहर जाके उनके साथ रहूंगी यह स्टेटमेंट है अपनी निकी तमबोली का कि मैं जान कुमार सानू के साथ रहने वाली हूँ अब वो रहने वाले में क्या सेंस है वो तो कुछ भी नहीं कह सकते वक्त बताएगा लेकिन ऐसा उन्होंने स्टेटमेंट दिया तो यह हमारी बिग बॉस की एक्स्लूजिव खबर थी कि किसने किसको नॉमिनेट किया किसने किसको सेव किया तो कविता कौशिक ने तो आज पासा पलड़ दिया और नॉमिनेशन में आ गए हैं यह छे लोग और जो नॉमिनेशन टास्क तो यह थी दोस्तो हमारी बिग बॉस की एक और एक्स्लूजिव खबर बने रही है हमारे साथ जुड़े रही है हमारे साथ और बहुत देर हो गई है सोच आईए अपना ध्यान रखिए गुड़ नाइट टेक केर